हेलो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा लेक्चर है कुछ स्पेशल है और इस लेक्चर में हम One Word substitution को डिस्कस करेंगे। एक्चुअल में फ्रेंड्स, ये जो लेक्चर है ये एक टेस्ट की तरह ये डिज़ाइन किया गया है और मेरा सजेशन है कि जब आप इस लेक्चर को देख रहे हो तो एक कॉपी पेन साथ लेकर बैठिएगा। जितने भी One Word substitution मैं डिस्कस करता जा रहा हूँ उनका मेरा आंसर देने से पहले आप उनको, अ, अपने आप अगर आपको आंसर आता है तो आप उसको लीजिए, लिखिए और बाद में मैच कीजिए कि आप कितने One Word substitution का सही आंसर दे पा रहे हैं। क्लियर फ्रेंड्स? तो चलिए आज का लेक्चर शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला जो One Word substitution है वो है कि अब बाइसिकल फॉर टू और मोर पीपल, एक ऐसी साइकिल जो दो या दो से ज़्यादा लोगों के लिए होती है। जनरली फ्रेंड्स, जो बाइसिकल होती है वो एक व्यक्ति चलाता है, लेकिन कई बार आपने जैसे किसी हिल स्टेशन पे स्पेशली जैसे आप नैनीताल वगैरह चले जाते हैं तो वहाँ आपको एक ऐसी साइकिल देखने को मिल जाती है जो दो लोग एक साथ चला लेते हैं या तीन लोग एक साथ चला लेते हैं। क्लियर फ्रेंड्स? या मूवीज़ में आपने ऐसी साइकिल देखी होगी। तो ऐसी साइकिल को हम क्या कहते हैं? तो इसके लिए एक स्पेशल वर्ड होता है, ये बाइसिकल नहीं होती, इसको कहते हैं friends tandem, T A N D E M, tandem. Clear friends? आगे है a body of persons appointed to hear evidence और जज एंड गिव their verdict. एक बॉडी ऑफ पर्सन्स, ऐसे लोगों का समूह जो, अ, एविडेंस को सुनता है, जज करता है और अपना जो डिसीजन है वो देता है। इसके लिए एक वर्ड हम यूज़ करते हैं jury, J U, J U R Y, jury. Clear friends? और एक चीज़ और नोटिसेबल है कि ये वर्ड सिंगुलर भी यूज़ होता है और प्लूरल भी होता है। जब ज्यूरी किसी बात पर सहमत होती है तब उसको हम सिंगुलर की तरह यूज़ करते हैं और जब वो सहमत नहीं होती तब उसको हम प्लूरल की तरह यूज़ करते हैं। क्लियर? और आगे फ्रेंड्स, आ ब्रीफ और a short stay at a place, किसी जगह पर थोड़े समय के लिए, अ, जो स्टे होता है उसको हम कहते हैं sojourn, S O J O U R N, sojourn. Clear? आज ब्रीफ और शॉर्ट स्टे एट ए प्लेस। और आगे एक वर्ड है प्यारा सा, a broad road bordered with trees, एक ऐसी सड़क, चौड़ी सड़क जिसमें लाइन से पेड़ हों। क्लियर? तो इसके लिए फ्रेंड्स एक, अ, वर्ड आता है बॉल, boulevard, B O U L E, spelling प्या-, प्यार से देखें, B O U L E V A R T, boulevard. Boulevard क्या है? एक ऐसी सड़क है जो ट्रीज, जिसके, अ, साइड से ट्रीज होते हैं। Clear friends?
आगे है आप building in which aircrafts are housed, एक ऐसी बिल्डिंग जहां पर एयरक्राफ्ट रखे जाते हैं, उसका नाम होता है हैंगर। क्लियर? और हैंगर आपके वार्डरोब में भी एक हैंगर होता है। अब मुझे बता दीजिएगा कि ज़रा स्पेलिंग सेम होती है कि अलग होती है, बीच बीच में दूसरे टेस्ट भी आपके होते रहे हैं। अब building where an audience sit, एक ऐसी बिल्डिंग, 6 नंबर पे है क्वेश्चन, कि जहाँ पर ऑडियंस बैठते हैं। ऑडियंस कहाँ बैठते हैं? ऑडियंस से आपको याद रखना है auditorium, A U D I T, audit, और इसमें ओरियम और जोड़ दीजिए, O R I U M, auditorium, A U D I T O R I U M, auditorium. Clear friends? और देखिए स्पेलिंग का भी साथ साथ टेस्ट चल रहा है, स्पेलिंग पे भी आप फोकस करते चलिएगा। आगे है child born after death of his father, एक ऐसा बच्चा जो अपने फादर की डेथ के बाद पैदा होता है, या एक ऐसी बुक जो राइटर की डेथ के बाद पब्लिश होती है। दोनों के लिए एक टर्म आता है और डेफिनेटली आपको याद होगा, posthumous, P O S T H U M O U S, posthumous, P O S T H U M O U S. A collection of slaves, definitely आपने नहीं पढ़ा होगा, जो स्लेव्स होते हैं, दास होते हैं, उनका एक कलेक्शन, उनका एक समूह, उसके लिए भी एक स्पेशल टर्म है और वो कहलाता है friends coffle, C O double F L E, coffle. Coffle क्या होता है? कलेक्शन ऑफ स्लेव्स होता है। चलिए आगे है a decorative ring of flowers and leaves. एक डेकोरेटिव रिंग जब बना देते हैं फ्लावर्स की या लीव्स की, उसको हम क्या कहते हैं? यानी एक सुंदर सा एक रिंग, बड़ा घेरा फ्लावर्स और लीव्स का बना देते हैं और उसको हम कहते हैं फूल माला, यानी W R E A T H, wreath. Clear? और W R A T H, wrath, ये हो जाता है एंगर, गुस्सा। और रीत क्या होती है फ्रेंड्स? जो माला होती है फ्लावर और लीव्स की बनाई हुई। और डेन फॉर स्मॉल एनिमल्स, एक छोटे एनिमल्स के लिए जो डेन होती है, गुफा होती है। देखिए एक वर्ड तो स्पेशली डेन हम यूज़ करते हैं, डेन गुफा के लिए यूज़ होता है, लेकिन यही डेन ये किसके लिए होती है? लॉयन है, टाइगर है, या वैसे जंग, बड़े जंगली जानवर हैं, उनके लिए डेन होती है। लेकिन जब ये डेन छोटे एनिमल्स के लिए हो जाती है तो इसको हम नाम देते हैं हच। क्लियर? एक मोबाइल कंपनी भी हुआ करती थी कभी, जो अब बंद हो गई है। क्लियर? चलिए आगे है a disease that affects a large number of people in an area at the same time. एक ऐसी बीमारी जो अफेक्ट करती है बड़े स्तर पर लोगों को किसी एक एरिया में एक समय।
तो डेफिनेटली आपको याद आ रहा होगा पेंडेमिक का भी एक वर्ड था पेंडेमिक, बड़ा पॉपुलर रहा है कोरोना के टाइम में। लेकिन यहाँ ये पेंडेमिक नहीं है। पेंडेमिक एक ऐसी डिजीज़ होती है जो किसी पर्टिकुलर एरिया से बाहर जिसकी बाउंड्री होती है, यानी जो कंट्रीज़ में, डिफरेंट कंट्रीज़ में फैलती है। और यहाँ अगर बात करें एक ऐसी बीमारी जो लार्ज नंबर ऑफ पीपल में अफेक्ट करती है एक पर्टिकुलर एरिया में, इसके लिए एक वर्ड आता है epidemic. Epidemic. Clear friends? A disease which is spread by direct contact. Direct contact से जो बीमारी फैलती है, जिसको हम कहते थे भाई छुआछूत की बीमारी है, तो उसके लिए एक वर्ड आता है contagious disease. C O N T A G I O U S, contagious. Clear friends? और इसके बाद नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर पे हमारा क्वेश्चन है, देखिए क्या है। A doctor who specializes in the eye diseases of of the eyes, means जो आई डिजीज़ होती है उसके लिए क्या, कौन सा स्पेशलाइज, कौन सा स्पेशलाइज्ड डॉक्टर होता है जिसके पास हम आंखों का इलाज कराने के लिए जाते हैं। और डेफिनेटली वर्ड पढ़ा है आपने फ्रेंड्स, और ये होता है ऑफ्थेल्मोलॉजिस्ट, ओ पी एच, स्पेलिंग ध्यान दें, O P H T H A L M O, T H A L M O, ophthalmologist, L O G I S T, O P H T H A L M O L O G I S T, ophthalmologist. Clear friends? A doctor who treats children, अब बच्चों का डॉक्टर क्या होता है? Paediatrician, P A E D I A, paediatrician, T R I C I A N, spelling देख लें, P A E D I A T R I C I A N, paediatrician. Clear friends? और ड्रामेटिक परफॉर्मेंस, बड़ा प्यारा सा One Word है वो, ड्रामेटिक परफॉर्मेंस क्या कहलाता है? इसके लिए एक वर्ड आता है friends, mask, M A S Q U E. और मास्क के नाम शेक्सपियर के कुछ प्लेज आपको लर्न हो गए होंगे ना, याद आ गए होंगे कि कुछ प्लेज में शेक्सपियर के मास्क परफॉर्मेंस होता है। A drawing on transparent paper, एक जो ट्रांसपेरेंट पेपर होता है उस पर ड्राइंग को हम क्या कहते हैं? देखिए वो ड्राइंग हमारी कहलाती है transparency, T R A N S, transparency, P A R E N C Y, transparency.
Clear friends? और आगे बढ़ जाते हैं। Figure of speech by which a thing is spoken of as being that which is only resembles. और रिजेंबलिंग वाली फिगर स्पीच कौन सी होती है बताइए फ्रेंड्स, फटाफट से ज़रा लिख लीजिए अपनी नोटबुक में। ये होती है फ्रेंड्स जिसमें क्या होता है, रिजेंबलिंग होती है, ओनली रिजेंबल्स, यानी S I M I L E, simile. Clear? A fixed orbit in space in relation to earth. एक फिक्स्ड ऑर्बिट यानी एक ऐसा ऑर्बिट, ऐसा पाथ जिसपे कोई, अ, जो, अ, ऑब्जेक्ट है वो घूमता है, उसको क्या कहते हैं? वो कहलाता है जियो स्टेशनरी। जी ओ, जियो और स्टेशनरी। स्टेशनरी की भी दो स्पेलिंग होती है, S T A T I O N A R Y. इस स्टेशनरी पे ध्यान दें, ये स्टेशनरी होता है स्थिर, और अगर इसमें एक ही जगह ई कर दिया जाए तो स्टेशनरी हो जाती है जो आपकी ऑफिस में जो वा-, जो चीज़ें रखी होती हैं। क्लियर फ्रेंड्स? जो कागज़ कलम होता है वो स्टेशनरी, वो ई वाली हो जाती है। नेक्स्ट है a former student of a school, college और यूनिवर्सिटी। कभी-कभी देखते होंगे एल्यूमिनाई मीट होती है, वो किसी भी कॉलेज में हो सकती है, किसी यूनिवर्सिटी में हो सकती है। क्लियर? तो एक फॉर्मर स्टूडेंट किसी कॉलेज का, यूनिवर्सिटी का क्या कहलाता है? वो कहलाता है alumnus. A L U M N U S, alumnus. और इसी का प्लूरल हो जाता है एल्यूमनाई। Clear friends? और a four footed animal, four footed animal यानी जो चौपाया जानवर होते हैं उनके लिए क्या वर्ड यूज हम करते हैं? Quadruped, Q U A D, quad, R U P E D, quadruped, Q U A D R U P E D. Spelling देखें, क्वाड्रुपेड। क्वाड्रुपेड क्या होते हैं? चौपाया जानवर होते हैं। और आगे बढ़ते हैं friends, a four wheeled carriage for a baby pushed by a person on foot. एक बच्चे के लिए फोर व्हील्ड कैरेज, क्लियर? और जिसको क्या हो करते हैं, जिसको एक व्यक्ति पैदल ले जाता है। और स्पेशली इस वर्ड को हम क्या कहते हैं फ्रेंड्स, ये वर्ड होता है हमारा प्रैम। लेकिन ये प्रैम शॉर्ट फॉर्म है और एक्चुअल में वर्ड क्या है, ये है प्रैम्बुलेटर। प्रैम्बुलेटर को हम क्या कह देते हैं, शॉर्ट में प्रैम कह देते हैं। प्रैम किसके लिए है? एक छोटी बच्चे गाड़ी जिसमें बच्चे को घुमाते हैं।
आगे है a game in which no one wins, एक ऐसा गेम जिसमें कोई जीतता नहीं है, यानी ऐसा गेम क्या कहलाता है जिसमें कोई जीतता नहीं है। क्या हो गया गेम? ड्रॉ हो गया। Clear. A general pardon of offenders, general pardon क्या होती है? जब बड़े स्तर पर लोगों को माफ़ कर दिया जाता है, स्पेशली युद्ध के समय, तो उसको हम कहते हैं जनरल पार्डन को amnesty, A M N E S T Y, amnesty. यानी हिंदी में एक वर्ड यूज करते हैं हम इसके लिए सर्वक्षमा, यानी जितने हैं भाई सबको हमने माफ़ कर दिया। क्लियर। युद्ध में बंदी बना लिए सैनिक और बाद में उनको माफ़ कर दिया, छोड़ दिया। A geometrical figure with 8 sides, 8 side वाली geometrical figure, hexagon, pentagon, septagon, octagon क्या होती है? देखिए ज्योमेट्रिकल फिगर 8 साइड है तो डेफिनेटली क्या होती है? Octa, O C T A octa और G O N gon, octagon. Clear friends, ध्यान ये रखें जी ओ एन है, जी ए एन यहाँ पर नहीं है, octagon, O C T A G O N, O C T A, A भी है फ्रेंड्स इसमें, जी ओ एन, ऑक्टागन। क्लियर। आगे बढ़ते हैं, अ गवर्नमेंट बाय ऑफिशियल्स। अभी जो वर्ड्स अभी हम डिस्कस कर रहे थे पीछे, क्या रूट वर्ड्स, उसमें इस वर्ड को हमने लिया था अ गवर्नमेंट बाय ऑफिशियल्स। बहुत सारी गवर्नमेंट जो डिफरेंट, अ, लोग रन करते हैं उनको, तो वहाँ एक वर्ड आता है, क्या वर्ड लिया था हमने जिसको हम कहते हैं ब्यूरोक्रेसी, ऑफिशियल्स के द्वारा गवर्नमेंट। तो B U R E A U bureau और cracy, C R A C Y, bureaucracy. Clear friends. A group of girls, कई बार ये एग्जाम में पूछा गया है, कई बार ये वर्ड आया है, ग्रुप ऑफ गर्ल्स। गर्ल्स का जो ग्रुप होता है उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं friends bevy, B E V Y, bevy. Clear. कई बार किसी लड़की को हम बेबी कह देते हैं, बेबी यहाँ सुनो, तो उस बेबी से आपको लर्न कर लीजिए वो बेबी क्या है, ग्रुप ऑफ गर्ल्स होता है, B E V Y. A group of 3 powerful people, 3 powerful लोगों के समूह को हम क्या कहते हैं? डेफिनेटली आपने, अ, जूलियस सीजर में पढ़ा होगा या एंटनी क्लियोपेट्रा में एक वर्ड स्पेशली वहाँ यूज़ करते हैं, triumvirate, T R I U M V I R A T E, triumvirate. Triumvirate क्या है? एक group of 3 powerful, powerful people, triumvirate. Clear friends. A guide post pointing out the way for a place. किसी जगह को जब, अ, पॉइंट आउट करने के लिए एक गाइडिंग पोस्ट होता है जगह जगह, जिससे लिखा होता है भाई कोई जगह है कि आ, कोई भी शहर है कि इस तरफ है, इस तरफ जाइए आप, इस तरफ आपको ये शहर मिलेगा। तो उस पोस्ट को हम, गाइडिंग पोस्ट को क्या कहते हैं? देखिए उसके लिए एक वर्ड होता है finger post, F I N G R P O S T, finger post. और एक्चुअल में फिंगर पोस्ट क्यों कहते हैं? अब तो इसमें फिंगर का यूज़ नहीं होता, अब तो एरो का यूज़ हो जाता है कई बार, या स्पेशली लोहे का एक फ्रेम बना के उस पर एरो बना देते हैं या वही उसी को डिज़ाइन कर दिया जाता है। लेकिन पुराने ज़माने में ब्रिटेन में क्या होता था, फिंगर की फिंगर से पॉइंट आउट किया जाता था, फिंगर का चिन्ह बना के, तो तभी से नाम इसका फिंगर पोस्ट है। A heavy continuous fall of rain, लगातार जो हैवी रेन होती है उसको क्या कहते हैं हम हैवी रेनफॉल को? उसके लिए वर्ड आता है friends downpour, D O W N P O U R, downpour. Clear? Downpour क्या है? Heavy rainfall. A humorous drawing dealing with current event और पॉलिटिक्स। ह्यूमरस ड्राइंग डेफिनेटली क्या है, जो करंट इवेंट को या पॉलिटिक्स को ह्यूमरस जो ड्राइंग है उसके द्वारा जब दिखाया जाता है तो ह्यूमरस ड्राइंग क्या कहलाती है? ये कहलाती है cartoon, C double O C A R T double O N, cartoon. और कार्टूनिस्ट एक बहुत बड़े रहे हैं और उन्हीं के साथ साथ एक उन, उनके भाई थे, आ, कौन थे? एक बहुत बड़े इंडियन ऑथर थे, English ऑथर थे, जिनको हम स्टडी करते हैं। क्या थे फ्रेंड्स? एक आर के लक्ष्मण, एक थे आर के नारायण। क्लियर? तो आर के लक्ष्मण थे इंडिया के बहुत बड़े कार्टूनिस्ट वो रहे हैं। और एक भाई आर के नारायण, डेफिनेटली आपने पढ़ा है नारायण को पीजीटी में। A jocular person who is full of amusing anecdotes. एक जॉकुलर पर्सन किससे भरा हुआ? एनेक्डोट से। एक हंसी मजाक करने वाला व्यक्ति जॉकुलर, उसको क्या कहते हैं? अम्यूजिंग पर्सन को, जो एनेक्डोट्स को, अम्यूजिंग एनेक्डोट्स को आ, से भरा होता है, उसके लिए एक वर्ड हम यूज़ करते हैं वैग। क्या? वैग। और इससे एक दूसरा वर्ड भी बन जाता है W A ji E, wage. ये वेज क्या है? ये मजदूरी के लिए यूज़ होता है, ऊपर वाला, नीचे वाला अम्यूजिंग पर्सन के लिए यूज़ होता है। A large number of fish swimming together, बड़ी मात्रा में जब जो फिश होती हैं वो एक साथ स्विम करती हैं, तैरती हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं? उसको कहते हैं shoal, S H O A L, shoal. Clear friends?
A large sleeping room with many beds, और एक ऐसा बड़ा रूम जिसमें बहुत सारे बेड्स होते हैं। क्लियर? कभी जाते हैं आउटर स्टे पे तो इंडिविजुअल पर्टिकुलर कोई रूम ना लेके हम क्या कर लेते हैं, एक ऐसा बड़ा हॉल होता है कई बार होटल्स में जिसमें बहुत सारे बेड साइड टू साइड लगे होते हैं और वहाँ हम बेड बुक कर लेते हैं, वो सस्ता पड़ जाता है। उसके लिए क्या वर्ड यूज़ करते हैं, वो होता है friends dormitory, D O R M I T O R Y, dormitory. Clear friends? Spelling check कर लीजिएगा, D O R M I T O R Y, dormitory. आगे है a light sailing boat built specially for racing. Racing के लिए कौन सी बोट है जो स्पेशली रेसिंग के लिए बनी होती है, लाइट सेलिंग बोट। और ये है friends yacht, Y A C H T, yacht. Confusion इसकी स्पेलिंग में होता है और कई बार हम लर्न कर लेते हैं Y A T C H, yacht. तो ध्यान रखें टी सी एच ये नहीं है, सी एच टी है, यॉट। बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न इस स्पेलिंग में हमें हो जाता है। A list of books and writings of one author और वन सब्जेक्ट। एक ऐसी लिस्ट किसकी, लिस्ट ऑफ बुक्स या राइटिंग्स की, किसी एक ऑथर की या किसी एक सब्जेक्ट की, उसको क्या कहते हैं फ्रेंड्स? वर्ड पढ़ा होगा आपने डेफिनेटली, क्या होता है, एक वर्ड आता है bibliography, B I B L I O biblio, G R A P H Y, bibliography. Clear friends? और बिब्लियोग्राफी, और इसमें आप कंफ्यूज मत होना, देखिए ऊपर वाले में 35 और 36 में, 36 में क्या कह रहा है, list of books available in a library. एक ऐसी लिस्ट जो लाइब्रेरी में अवेलेबल होती है बुक्स की, उसके लिए दूसरा वर्ड होता है, वो होता है आपका catalogue, C A T A L O G U E, catalogue, C A T A L O G U E, catalogue. Clear friends? और नेक्स्ट है a list of passenger and luggage. Passengers की और लगेज की लिस्ट होती है, उसके लिए शायद ना पढ़ा होगा आपने वर्ड, ये एक वर्ड यूज़ करते हैं बेवल। बेवल क्या है? बेवल है list of passengers and luggage. चलिए फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में 50 One Word substitution हम डिस्कस करेंगे, बाकी नेक्स्ट लेक्चर में लेंगे। और lecture को कंप्लीट करने के बाद कमेंट करके ज़रूर आपको बता देना है कि आपके कितने One Word substitution यहाँ लर्न थे, कितने आपके सही हुए हैं। क्लियर? ताकि आपकी तैयारी भी साथ साथ होती रहे, पता लगे कि आप कितनी तैयारी कर पा रहे हैं। आगे friends, low area storm with high winds rotating about a centre of low atmospheric pressure, यानी लो एरिया स्टॉर्म एक ऐसा स्टॉर्म जो हाई विंड होती हैं जिसमें रोटेटिंग अबाउट अ सेंटर, जो एक सेंटर पे रोटेट करती हैं लो एटमॉस्फेरिक प्रेशर में। कई बार प्रेशर जहाँ कम हो जाता है तो वहाँ जो विंड्स होती हैं वो चलती हैं और वहाँ रोटेट करने लगती हैं, और ऐसे तूफान को हम क्या कहते हैं? साइक्लोन कहा जाता है। Clear friends? और a man having no hair on scalp, एक ऐसा आदमी जिसके सर पे बाल ना हो, डेफिनेटली क्या कहलाएगा? Bald, B L D, bald. A man of lax morals, lax कहते हैं लूज, कि एक ऐसा व्यक्ति जिसके मोरल्स नहीं होते, यानी जो कहीं भी अपना फिसल जाता है। Clear friends? तो लेक्स मोरल वाले व्यक्ति को हम कहते हैं licentious, L I C E N T I O U S, licentious. Clear? Licentious, lascivious, L से बहुत सारे वर्ड्स बनते हैं लेक्स मोरल के लिए, और ये सारे वर्ड्स आपको नॉर्मन लुइस में मैंने सिखा रखे हैं। A man who doesn't know how to read और राइट, एक ऐसा व्यक्ति जो नहीं जानता कैसे लिखा जाता है या पढ़ा जाता है, यानी अनपढ़। अनपढ़ के लिए वर्ड हम यूज़ करते हैं illiterate, I double L I, I double L I T E R A T E, I double L I T E R A T E, illiterate. Clear friends? यानी कोई अनपढ़ अशिक्षित व्यक्ति। A man who knows a lot but thinks like food, music and art. एक आदमी जो बहुत कुछ जानता है लेकिन किन के बारे में? फूड, म्यूजिक और आर्ट के बारे में। इसके लिए एक वर्ड हम यूज करते हैं पारखी, और वर्ड हम लाते हैं connoisseur, C O double N O I double S E U R, connoisseur. और ये स्पेलिंग कई बार पूछी गई है फ्रेंड्स, स्पेलिंग ध्यान दें, C O double N O I double S E U R, connoisseur. क्या होता है ये? फूड, म्यूजिक या आर्ट का पारखी व्यक्ति होता है।
और आगे बढ़ते हैं, a man who waste his money on luxury, एक ऐसा व्यक्ति जो लग्जरी पर अपनी, अ, जो मनी है उसको वेस्ट करता है, यानी फिजूल खर्च, यानी extravagant, E X T R A V A G E N T, extravagant. Clear. और a man with abnormal habits, एक ऐसा व्यक्ति जिसकी एबनॉर्मल हैबिट्स होती हैं तो उसको हम सनकी कहते हैं। सनकी के लिए एक वर्ड ही हम यूज़ करते हैं eccentric, E double C E N T R I C, eccentric. और आगे friends, a medicine to nullify the effect of poison, poison के इफेक्ट को, अ, नलीफाई करने के लिए, पॉइजन के इफेक्ट को कम करने के लिए, ख़त्म करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, कौन सी मेडिसिन यूज़ करते हैं, जिसको हम कहते हैं एंटीडोट। एंटीडोट क्या होता है? पॉइजन के असर को ख़त्म करने के लिए एक दवाई यूज़ करते हैं। A method which never fails, एक ऐसा मेथड जो कभी फेल नहीं होता, यानी कभी फेल नहीं होता, तो fallible, infallible, I N F A double L I B L E, infallible. Clear friends, जो कभी ऐसा मेथड जो कभी फेल ना हो, इनफैलिबल। और अ माइल्ड और indirect expression substituted for an offensive और हार्श वन, एक इनडायरेक्ट मेथड, इनडायरेक्ट एक्सप्रेशन, हल्के तरीके से किसी ऑफेंसिव बात को कह देना, और वो है क्या? यूफेमिज्म। यूफेमिज्म में क्या होता है, किसी भारी बात को हम हल्के तरीके से कह देते हैं, euphemism, E U P H E M I S M, E U P H E M I S M, euphemism. Clear friends. और आगे हमारे पास देखिए क्या है, अ मोर्नफुल पोएम और ए सॉन्ग। एक मोर्नफुल पोएम या सॉन्ग, उसको हम कहते हैं elegy, E L E G Y, elegy. और डेफिनेटली आगे वाला वर्ड है ये डिफ़िकल्ट होगा आपके लिए, a narrow stretch of land connecting two large bodies of land. एक ऐसा नैरो लैंड जो दो बड़ी जो लैंड बॉडीज़ हैं उनको कनेक्ट करता है। ये लैंड है दोनों तरफ, इसको कनेक्ट करने वाला एक जो छोटा सा नैरो पाथ होता है, इसको हम क्या कहते हैं? स्पेशली जैसे पनामा में है, पनामा जो आपने देखा हो दो कॉन्टिनेंट है, कॉन्टिनेंट क्या दो बड़ी लैंड बॉडीज़ हैं उनको जो कनेक्ट करती है, और यहीं पे पनामा नहर भी निकली है, तो नहर की बात हम नहीं कर रहे हैं, लेकिन इस लार्ज बॉडीज़ की बात कर रहे हैं, लार्ज बॉडी की बात कर रहे हैं जो दोनों बॉडीज़ को कनेक्ट करती है। तो ऐसी जो बॉडी होती है उसके लिए हम टर्म यूज़ करते हैं इस्थमस। क्या यूज़ करते हैं? Isthmus, I S T H M U S, isthmus.
क्लियर? और इसके बाद आज का जो लास्ट हमारा One Word substitution है उसको डिस्कस करते हैं। A notice of a person's death. एक पर्सन की डेथ पे जो नोटिस होता है उसको क्या कहते हैं? Obituary. O B I T U A R Y, obituary. Clear friends? O B I T U A R Y. और फ्रेंड्स कुछ गैप रहा पाँच छः दिन मुझे लगता है लगभग चैनल पे शायद फर्स्ट टाइम रहा है पिछले दो सालों में जिसमें चैनल पे कोई भी लेक्चर नहीं आपको मिल पाया। और लेकिन अब आपको रेगुलर वे में लेक्चर्स जो हैं वो मिलते रहेंगे। आई होप आज का जो लेक्चर है इससे आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिला होगा। और कमेंट करके फ्रेंड्स बता दीजिएगा डेफिनेटली कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। चलिए मिलते हैं बाकी 50 के बाद जो One Word substitution है उनको डिस्कस करते हुए। And now thanks for watching this video.